जय हिंद। दोस्तों, आज फिर से हम हिंदी साहित्य के इतिहास की बात करेंगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जिन्होंने हिंदी शब्द सागर की भूमिका में उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हिंदी साहित्य के इतिहास लिखे थे, तो उनके इतिहास में आखिर क्या बातें हैं, शुक्ल ने का साहित्य के प्रति क्या दृष्टिकोण है, आदिकाल के प्रति, भक्ति काल के प्रति, रीति काल के प्रति, उसी की चर्चा करेंगे। पिछले क्लास में हमने प्रकरण वन और प्रकरण टू की चर्चा की थी। प्रकरण वन में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सिद्ध साहित्य की बात की थी, सिद्ध साहित्य के बारे में अपने दृष्टिकोण को बताए थे। तो आज हम बात करेंगे नाथ साहित्य के बारे में। आखिर नाथ साहित्य के प्रति आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का क्या दृष्टिकोण था, शुक्ल जी नाथ साहित्य में क्या कहना चाहते थे। अगर पूरी वीडियो को आपने देख लिया तो शुक्ल का नाथ साहित्य के प्रति दृष्टिकोण आपका क्लियर हो जाएगा। साथ ही अगर आप पूरे भारत में हिंदी साहित्य से रिलेटेड कोई भी पेपर दे रहे हो तो यहाँ पर भारत का यह पहला कोचिंग सेंटर है जो आपको रिजल्ट की स्टाम्प पेपर पर लिखित गारंटी देती है। हमारा फिर से नया बैच शुरू हो रहा है। अगर आप भी संपूर्ण साहित्य को टिप्स पर करना चाहते हैं तो वन वीक फ्री क्लास लेकर देख सकते हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नाथ साहित्य का। वैसे तो नाथ साहित्य क्या है, इस पे थोड़ी सी मैं चर्चा कर लूं। <clears throat> नाथ साहित्य बौद्ध परंपरा का ही अगला चरण नाथ साहित्य कहलाता है। जब बौद्ध धर्म में <clears throat> जब बौद्ध धर्म में तंत्र मंत्र की धारणा आ गई, वज्रयान की परंपरा आ गई, तो उसी में से कुछ सिद्ध थे, जो सिद्ध थे वही नाथ साहित्य में आ गए। नाथ का मतलब होता है मुक्ति प्रदान करना, यानी कि वासनाओं से, काम से, जो आंतरिक कुवृत्तियां हैं, इग्नोरेंस है, उससे मुक्ति करना। नाथ साहित्य में हठ योग की बात कही गई है। हठ योग क्या होता है? हो, हठ योग का मतलब होता है हो प्लस ठ। हा मतलब होता है सूर्य और ठ मतलब होता है चंद्रमा, यानी कि सूर्य और चंद्रमा को मिला देना ही हठ योग है। अर्थात इंद्रियों के मूल प्रवृत्ति को पलट देना भी ही हठ योग है। नाथ साहित्य में संयम, सदाचार पर बल दिया गया है। नाथ साहित्य भी एक सांप्रदायिक साहित्य है और नाथ साहित्य में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही नौ नाथ की चर्चा की है। इसमें से जो पांच नाथ हुए हैं वो पहले सिद्ध थे, जिसका सिंपल कोडिंग याद रखना, वो कोडिंग था मजा नाच गो, मजा नाच गो। इनको पांच जो सिद्ध थे ये यही बाद में नाथ हो गए। म मतलब हुआ मच्छिंद्र नाथ, मच्छंदर, जा मतलब जालंधर, जालंधर नाथ, गा मतलब गोरखनाथ, मजा नाच, और च मतलब चरपटनाथ, और गो मतलब गोरखनाथ। ये जो पाँच नाथ हुए, यही ये पहले सिद्ध थे, बाद में नाथ हो गए। और नाथ साहित्य में जो है चरित्र पर ज्यादा जोर दिया गया है, <clears throat> प्रतीक पर ज्यादा जोर दिया गया है, इसको ध्यान में रखिएगा। और नाथ साहित्य में जो सबसे महत्वपूर्ण बातें हैं वो हठयोग है और कुंडलिनी जागरण। नाथ साहित्य की सबसे प्रमुख विशेषता है कुंडलिनी जागरण, षड चक्र भेदन। कुंडली किस तरह जागृत होता है और <clears throat> वह जागृत होकर आत्मा से परमात्मा की ओर ले जाता है, इसी की चर्चा इसमें की गई है। तो अब शुक्ल के बुक के अनुसार हम देखते हैं नाथ साहित्य क्या है। शुक्ल जी लिखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान रखिएगा। शुक्ल जी लिखते हैं, गोरखनाथ के नाथ पंथ का मूल भी बौद्धों का यही ब्रजयान शाखा है। कहने का मतलब ये है कि गोरखनाथ के जो <clears throat> नाथ साहित्य है वो भी ब्रजयान शाखा से ही विकसित हुआ है, यानी कि सिद्ध का ही अगला चरण है। चौरासी सिद्धों में गोरखनाथ गोरक्षपा भी गिने जाते हैं। अभी हमने कहा मजा नाचगो, चौरासी सिद्धों में पाँच जो है <clears throat> जो सिद्ध थे वही नाथ हुए, पर यह स्पष्ट है कि उन्होंने अपना मार्ग अलग कर लिया। गोरखनाथ ने योगियों की इस हिंदू शाखा ने ब्रजयानियों की अश्लील और बीभत्स विधानों से अपने को अलग रखा। शुक्ल जी लिखते हैं कि जो गोरखनाथ हुए हैं, यद्यपि इनका विकास भी जो है गोरखनाथ के साहित्य का सिद्ध साहित्य से ही हुआ है, लेकिन इन्होंने ब्रजयानियों के जो अश्लील और बीभत्स विधान था उससे अपने आप को अलग रखा। यद्यपि शिव शक्ति की भावना के कारण कुछ श्रृंगारमयी वाणी नाथ पंथ के किसी किसी ग्रंथ जैसे शक्ति संगम तंत्र में मिलता है। शुक्ल जी लिखते हैं कि <clears throat> जो गोरखनाथ थे या जो नाथ पंथ था, अपने आप को ब्रजयान के जो अश्लील और बीभत्स विधान था उससे अपने आप को अलग कर लिया। यद्यपि नाथ साहित्य में भी कुछ श्रृंगारमयी भावनाएँ मिलती है। जैसे उन्होंने कहा शक्ति संगम तंत्र, ये याद रखना कि नाथ साहित्य का श्रृंगार परक भावनाएँ कहाँ मिलती है, तो शक्ति संगम तंत्र में। आगे गोरखनाथ <clears throat> शुक्ल जी लिखते हैं, गोरख ने पतंजलि के उच्च लख ईश्वर प्राप्ति को लेकर हठ योग का परिवर्तन किया। अब शुक्ल जी ये बात कह रहे हैं कि गोरखनाथ ने जो पतंजलि ने योग दर्शन दिया था, उसी पतंजलि के योग दर्शन से प्रभावित होकर हठ योग को का परिवर्तन किया। ब्रजयानी सिद्धों का लीला क्षेत्र पूर्वी भाग था। जब शुक्ल ने पहले भी बात कही थी, इसको याद रखिएगा। शुक्ल जी लिखते हैं कि जो ब्रजयान का क्षेत्र था, ब्रजयानी सिद्धों का क्षेत्र था, वो पूर्वी भारत था, खास करके बिहार से लेकर के असम था। वही गोरख ने अपने ग्रंथ का प्रचार प्रसार देश के पश्चिमी भाग और राजपुताना और पंजाब में किया। यहां से बार-बार सवाल पूछा जाता है कि सिद्ध साहित्य का विकास, ब्रजयान का विकास पूर्वी भारत में हुआ और वही नाथ साहित्य का विकास अनेक गोरखनाथ ने इसका विकास जो है पश्चिमी भारत, राजपुताना और पंजाब के क्षेत्र में हुआ। पश्चिमी भारत, राजपुताना और पंजाब के क्षेत्र में हुआ। आगे समझिएगा, गोरखनाथ के समय का ठीक पता नहीं था। शुक्ल जी लिखते हैं कि गोरखनाथ कब हुए हैं इसका कोई खास पता नहीं दिखाई पड़ता, लेकिन राहुल सांकृत्यायन ने जी ने ब्रजयानी सिद्धों की परंपरा के बीच उनका जो स्थान रखा है, उनके अनुसार समय विक्रम की दसवीं सदी में आता है और उनका आधार ब्रजयानो, ब्रजयानी सिद्धों की एक पुस्तक रत्नाकर जोपम कथा है। ये भी पूछा हुआ है, रतिया, रत्नाकर जोपम कथा, ये ब्रजयानी की पुस्तक है, ब्रजयान की पुस्तक है। यहां से भी सवाल उठाया गया था कि रत्नाकर जोपम कथा किससे संबंधित है, तो ब्रजयान से। तो यहाँ पे शुक्ल लिखते हैं कि गोरखनाथ का समय पता नहीं है, लेकिन राहुल सांकृत्यायन जी ने बताया है रत्नाकर जोकम कथा के आधार पे कि <clears throat> गोरखनाथ का समय विक्रम के दसवीं सदी आता है। किसके अनुसार? रत्नाकर जोकम जोपम कथा। और ये रत्नाकर जोपम कथा किसका है? ब्रजयान सिद्धों की पुस्तक है। अब आगे समझिएगा, शुक्ल जी लिखते हैं, जिसके अनुसार मीननाथ के पुत्र मच्छंदरनाथ कामरूप के मछवार मछुआरे थे। अब इसको बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये समझिएगा, क्योंकि जब तक समझेंगे नहीं सवाल नहीं पूछेगा। कहता है मीननाथ, यहाँ लगता है कि मीननाथ के पुत्र मच्छिंद्रनाथ थे, जो कामरूप के मछुआरे थे, चरवाहे थे। मछुआरे कामरूप असम में है, ध्यान रखिएगा। जो कामरूप लिखा हुआ है वो कहते हैं कामरूप के मछवाहे थे, मछली पालने वाले थे। मच्छिंद्रनाथ कामरूप के मछुआरे थे। <clears throat> और चरपटा च, चरपटीपा के शिष्य के रूप में प्रसिद्ध हुए, सिद्ध हुए। अब एक बार फिर से समझना, शुक्ल जी के बुक को बहुत धीरे धीरे समझने की जरूरत है। अगर आप तेजी से समझोगे तो फिर आप समझ नहीं पाओगे। अब शुक्ल जी लिखते हैं गोरखनाथ का समय का हमें पता नहीं है, लेकिन राहुल संकृत्यायन जी के अनुसार, राहुल संकृत्यायन जी ने रत्नाकर जोपम कथा, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो ब्रजयानी की पुस्तक है, उसी में गोरखनाथ का समय दसवीं संवत, दसवीं विक्रम की दसवीं सदी बताई गई है। इसी में बताया गया है कि मीननाथ के पुत्र मच्छिंद्रनाथ थे, जो कामरूप के एक चरवाहे थे, का सॉरी कामरूप के एक मछवाहे थे। मछवाहे मतलब मछली पकड़ने वाले। पर सिद्धों की अपनी सूची में संकृत्यायन जी मत्स्येंद्र को जालंधर के शिष्य लिखा है। खुद सिद्धों की सूची में जो है यहाँ पर चर्पटीपा के शिष्य बताए गए हैं, वही सिद्धों की सूची में मत्स्येंद्र को जालंधर का शिष्य बताया है, जो परंपरा से प्रसिद्ध चला आ रहा है। गोरखनाथ के गुरु मच्छिंद्रनाथ थे, मच्छिंद्रनाथ था, यह तो प्रसिद्ध है, याद रखना। शुक्ल जी भी लिखते हैं कि गोरखनाथ के गुरु मच्छिंद्रनाथ थे, यह तो प्रसिद्ध है। संकृत्यायन जी ने मीननाथ या मीनपा को पालवंशी राजा देवपाल के समय सम्मत 900 के आसपास माना है। अब शुक्ल जी लिखते हैं कि संकृत्यायन जी जो है, राहुल संकृत जो मीनपा है या मीननाथ है, वो पालवंश के राजा देवपाल के समकालीन था। ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जो मीनपा है, मीननाथ है, वो किसके समकालीन था? तो वह पाल वंश के राजा देवपाल के समकालीन था। यह समय उन्होंने किस आधार पर स्थिर किया पता नहीं। यदि सिद्धों की उक्त पुस्तक में मीनपा को राजा देवपाल के समय होने का उल्लेख होता तो अपनी ओर अपनी विशेष रूप से आकर्षित करते। चौरासी सिद्धों के नामों में हेर फेर बहुत संभव है। हो सकता है कि गोरक्षपा और चौरंगी पा के नाम के पीछे से जुड़ गए हो और मीनपा से मत्स्येंद्रनाथ का नाम साम्य के अतिरिक्त कोई संबंध नहीं है। ये बात शुक्ल जी लिखते हैं, लेकिन इतना ध्यान रखना कि मीनपा जो है, मीननाथ मच्छिंद्रनाथ का पुत्र था और गोरखनाथ के गुरु मच्छिंद्रनाथ को माना जाता है। आगे शुक्ल जी लिखते हैं कि <clears throat> यहाँ से समझे, महाराष्ट्र के संत ज्ञानदेव ने जो अलाउद्दीन के समय में थे, महाराष्ट्र का संत ज्ञानदेव किसके समय थे ये भी याद रखना, जो संत परंपरा के थे वो अलाउद्दीन के समय के थे, थे अपने अपने को गोरख के शिष्य परंपरा का कहा है। अब देखो <clears throat> जो महाराष्ट्र के संत नामदेव हुए हैं, उन्होंने खुद को, जो अलाउद्दीन के समकालीन हैं, उन्होंने खुद को गोरखनाथ के शिष्य परंपरा का कहा है। मतलब खुद को उन्होंने कहा कि हम गोरखनाथ के ही शिष्य परंपरा के हैं। इसमें आदिनाथ मच, उन्होंने यह परंपरा का क्रम बताया है, ये भी याद रखना, कोड जो है वह परंपरा का क्रम बनाया है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है आदिनाथ। अब शिष्य यानी कि गोरखनाथ के शिष्य परंपरा का जो क्रम है जिसमें ज्ञानदेव आते हैं, तो उसी में है आदिनाथ, मत्स्येंद्रनाथ, गोरखनाथ, गैनीनाथ, निवृत्तिनाथ और ज्ञानेश्वर। और क्या नाम है? ज्ञानेश्वर। इन सब नाम को याद रखना, यहाँ से बार-बार सवाल पूछा जाता है। अब आगे हम समझते हैं, कहता है कि इस महाराष्ट्र परंपरा के अनुसार गोरखनाथ का समय महाराज पृथ्वीराज के पीछे जाता है। यानी अगर इस परंपरा को मानेंगे तो गोरखनाथ का समय जो है महाराज पृथ्वीराज के पहले जाता है, पीछे जाता है। नाथ परंपरा में मत्स्येंद्र नाथ के गुरु जालंधर नाथ माने जाते हैं। भोट के ग्रंथों में भी सिद्ध जालंधर आदिनाथ कहे गए हैं। अब देखो ये याद रखना, जो वोट के ग्रंथ है उसमें जालंधर को ही आदिनाथ कहा गया है। पूछा है किसे आदिनाथ कहा गया, तो जालंधर को ही आदिनाथ कहा गया है। सब बातों का विचार करने से हमें ऐसा प्रतीत होता है कि जालंधर ने ही सिद्धों से अपनी अपनी परंपरा अलग की और पंजाब की ओर चले गए और वहां कांगड़ा की पहाड़ियों तथा और स्थानों में रमते रहे। पंजाब का जालंधर शहर उसी के नाम पर जान पड़ता है।
अब शुक्ल जी लिखते हैं कि सबको छोड़कर अगर जालंधर नाथ के बारे में देखा जाए तो ये जालंधर नाथ जिसे आदिनाथ कहा जाता है, इन्होंने ही ब्रजियानों की परंपरा से अलग होकर के पंजाब की पहाड़ी कांगड़े, पंजाब की पहाड़ी की तरफ आगे बढ़े, कांगड़े की पहाड़ी में पहुंचे और इसी जालंधर के नाम पर पंजाब का एक शहर जालंधर भी बना है, जालंधर भी बना है। नाथ संप्रदाय के, के किसी ग्रंथ में जालंधर को बालनाथ भी कहा गया है। अब देखो इसी जालंधर को याद रखना बार बार पूछता है, जालंधर को कहीं कहीं आदिनाथ कहा गया है और कहीं कहीं बालनाथ भी कहा गया है। शुक्ल जी ये भी बात कहते हैं, कहीं जालंधर नाथ कहे गए हैं और कहीं बालनाथ कहेंगे। नमक के पहाड़ों के बीच बालनाथ का टीला बहुत दिनों तक प्रसिद्ध रहा। कि नमक की पहाड़ी जो पंजाब में है, वहां पर जो बालनाथ का टीला था वो बहुत दिनों तक प्रसिद्ध रहा है। आगे कहते हैं मच्छेंद्र जालंधर के शिष्य थे, नाथपंथियों की यह धारणा ठीक जान पड़ती है। अब शुक्ल जी लिखते हैं कि जो है <clears throat> Matsyendranath Jalandhar के शिष्य थे, यह धारणा ठीक पड़ती है। नाथपंथियों की यह धारणा ठीक जान पाती है। मीनपा के गुरु चरपटनाथ हो सकते हैं, पर मत्स्येंद्र के गुरु जालंधर ही थे। अब शुक्ल जी यहां पर कोड कर रहे हैं, याद रखना स्थापना और तर्क के लिए, कि मीनपा के गुरु चरपटनाथ हो सकते हैं, पर मत्स्येंद्र के गुरु जालंधर ही थे। मीनपा के गुरु चरपटनाथ हो सकते हैं, पर जाल पर मत्स्येंद्र के गुरु कौन थे? जालंधर थे। संकृत्यायन जी ने गोरख का जो समय स्थिर किया वह मीनपा का राजा देवपाल के समसामयिक और मत्स्येंद्र के पिता मानकर किया। मत्स्येंद्र का मीनपा से कोई संबंध न रहने पर उक्त समय का मानने का कोई आधार नहीं रह जाता है और पृथ्वीराज के समय के आसपास ही विशेषतः कुछ गोरखनाथ के होने का अनुमान है कि जो महाराजा पृथ्वीराज हुए हैं उसी के आसपास गोरखनाथ के होने का अनुमान है। तो पूरी वीडियो को ध्यान से समझ के, रोक के समझिएगा, तभी इसका फायदा होगा। दोस्तों जीवन में सफल होना बहुत जरूरी है।
हम असफल होते हैं तो दूसरों पे असफलता का हार मर देते हैं, लेकिन हम अपने कमियों को नहीं समझते हैं। हर इंसान को अपने कमियों पे काम करना चाहिए। कहाँ आप गलती कर रहे हो, कहाँ बार-बार आपसे गलत हो रहा है, उस पे काम करना बहुत जरूरी है। इसीलिए हमारी कोशिश है कि आप हर एक पहलू को आसान भाषा में समझें। अब शुक्ल जी लिखते हैं कि जिस प्रकार सिद्धों की संख्या चौरासी प्रसिद्ध है, उसी प्रकार नाथों की संख्या नौ है। पिछले साल जस्ट यही क्वेश्चन पूछा है कि नाथों की संख्या शुक्ल जी ने कितना बताया, NET के क्वेश्चन में पूछा तो नौ बताया, टेन ईयर देख लेना। अब भी लोग नवनाथ या चौरासी सिद्ध कहते सुने जाते हैं। गोरक्ष सिद्धांत संग्रह में मार्ग परिवर्तकों के नाम गिनाए गए हैं। गोरक्ष सिद्धांत संग्रह याद रखना, गोरक्ष सिद्धांत संग्रह में गोरखनाथ की रचना भी दी गई है और साथ ही साथ नौ नाथ की चर्चा भी की गई है। किसमें की गई है? गोरक्ष सिद्धांत संग्रह में शुक्ल नौ नाथ की चर्चा करते हैं। इसमें नौ नाथ कौन है? नागार्जुन, जड़भरत, हरिश्चंद्र, सत्यनाथ, भीमनाथ, गोरक्षनाथ, चरपटनाथ, जालंधरनाथ और मलयार्जुननाथ। इन नामों में नागार्जुन, चरपट, जालंधर सिद्धों की परंपरा का ही है और शुक्ल तीन को कहते हैं सिद्धों की, नागार्जुन, चरपट और जालंधर। नागार्जुन प्रसिद्ध रसायनी थे, ये भी याद रखना कि जो नागार्जुन हुए हैं नाथ साहित्य में वो रसायन शास्त्र के जानकार थे। नाथ पंथ में रसायन की सिद्धि है। शुक्ल जी लिखते हैं नाथ पंथ में किसकी सिद्धि है? रसायन की सिद्धि है। नाथ पंथ सिद्धों की परंपरा से ही छटकर निकला है, इसमें कोई संदेह नहीं। अब शुक्ल जी ये लिखते हैं कि नाथ पंथ का जो विकास हुआ सिद्धों से ही छटकर हुआ, मतलब सिद्धों से ही अलग होकर हुआ, इसमें कोई भी संदेह नहीं है, <clears throat> किसी भी प्रकार का संदेह नहीं है। इतिहास से इस बात का पता चलता है कि महमूद गजनी के भी कुछ पहले सिंध और, और मुल्तान में भी कुछ मुसलमान बस गए थे, जिनमें कुछ सूफी थे। बहुत से सूफियों ने भारतीय योगियों का प्राणायाम आदि की क्रियाएँ भी सीख ले, इनका उल्लेख मिलता है। अब शुक्ल जी ये भी कहते हैं बराबर कि महमूद गजनवी से भी कुछ पहले सिंध और मुसलमान में सॉरी सिंध और मुल्तान में मुस्लिम आकर बस गए। उसके, उसमें कुछ सूफी भी थे और ये जो सूफी थे, बहुत से सूफियों ने भारतीय योगियों के प्राणायाम परंपरा को भी सीख लिए। भारतीय प्राणायाम परंपरा को भी सीख लिए। अतः गोरखनाथ चाहे विक्रम की दसवीं सदी हो, चाहे तेरहवीं सदी हो, उनका मुसलमानों से परिचित होना स्वाभाविक हो। अब शुक्ल जी लिखते हैं कि चूँकि महमूद गजनवी के समय से ही जो है, <clears throat> जो इस्लाम धर्म के लोग थे, प्लस सूफी थे, वह सिंध और मुल्तान के आसपास आके बस गए थे और वहीं से जो है बस गए थे और ये सूफी भी भारतीय प्राणायाम परंपरा को अपनाने लगे। इसीलिए गोरखनाथ जो है इन मुस्लिम और सूफियों से परिचित होना स्वाभाविक था। और यह कहा भी जा चुका था कि पंजाब और राजपुताना सूफियों का महत्वपूर्ण केंद्र था। सूफियों का क्या था? महत्वपूर्ण केंद्र था। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मुझे पूरी उम्मीद है कि नाथ साहित्य आप समझ गए होंगे। आगे हम आपको बताएँगे कि किस तरह सूफिज्म का विकास हुआ, भारत में किस तरह मुसलमान आए, मुसलमानों ने किस तरह, मुसलमानों का किस तरह नाथ पंथ से संबंध हुआ और मुस्लिम सूफियों ने किस तरह नाथ परंपरा को अपनाया और किस तरह सिद्धों और सूफियों के बीच अपने धर्म को के प्रचार को लेकर शुक्ल जी लिखते हैं कि धर्म के प्रचार को लेकर किस तरह की लड़ाई होती थी। और सिद्ध भी उनसे और एक अखाड़ा बन गया था जिसे शुक्ल ने नाम दिया करामती दंगल, कि चाहे वो सिद्ध हो चाहे वो सूफिज्म के जानकार हो, दोनों आम जनता को अपने चमत्कार से अपने वश में करना चाहते थे, अपनी ओर आकर्षित करना चाहते थे। लेकिन लेकिन जो प्रभाव आगे चलकर नाथ पर पड़ा उनकी भी चर्चा करेंगे। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखा कीजिए। और आज आप भी संपूर्ण साहित्य को संपूर्णता में पढ़ना चाहते हैं तो फ्री है, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर रहता है, आप लाइव क्लास से भी जुड़ सकते हो। बिल्कुल फ्री क्लास में आप लाइव क्लास से जुड़ के साहित्य को आसान भाषा में, मैं कहूँ एकदम अगर दूध पीता बच्चा भी पूरा वीडियो देख लेगा तो उसे भी याद हो जाएगा, फिर आपको तो याद होगा ही। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।